देश में इस वक्त चुनावी माहौल चल रहा है और सभी पार्टियों में जोश भी भरपूर देखने को मिल रहा है। लेकिन जैसे जैसे चुनाव की तारीख नजदीक आ रही है, वैसे वैसे सियासी माहौल गर्म होता जा रहा है। लेकिन चुनावी माहौल में Congress का कोई नेता pmmodi पर विवादित बयान ना दे, ये तो असंभव है, क्योंकि भारत के प्रधानमंत्री narendramodi की आलोचना करके ही तो पार्टी सुर्खियों में बने रहने की ये तकनीक काफी समय से इस्तेमाल करती हुई आ रही है। लेकिन इस बार मल्लिकार्जुन खड़गे को उनका ये दाव भारी पड़ गया। Congress अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे के pmmodi पर विधायकों को खरीदने और सरकारों को गिराने के बयान पर NDA ने पलटवार कर दिया है। JDU ने Congress पर भी निशाना साधा है। तो चलिए आज की स्पेशल स्टोरी में इसी मुद्दे पर विस्तार से बात करते हैं। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ प्रियांशी मिश्रा और आप देख रहे हैं Capital TV Bihar. इस चुनावी माहौल में Congress पार्टी जगह-जगह रैलियां करके bjp और पीएम narendramodi की आलोचना करते नहीं थक रहे हैं। Congress अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने सोमवार को झारखंड के पांकी में एक चुनावी रैली को संबोधित किया। इस दौरान उन्होंने bjp और pmmodi पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि
देश की आजादी में bjp आरएसएस के लोगों का कोई योगदान नहीं है। गांधी जी ने जब भारत छोड़ो आंदोलन का आह्वान किया तब आरएसएस के लोग अंग्रेजों की नौकरी कर रहे थे। आज ये लोग हमें देशभक्ति का पाठ पढ़ा रहे हैं। उन्होंने आगे कहा कि मैं कर्नाटक से आता हूं। Congress अध्यक्ष बनने के बाद मुझे पहली बार इस क्षेत्र में आने का सौभाग्य मिला है। मैं भगवान बिरसा मुंडा जी, बाबा तिलका मांझी, वीर बधु भगत, सिदो कान्हू की धरती को नमन करता हूं।
इसी के साथ खड़गे ने संविधान की भी बात की। उन्होंने कहा कि भारत का संविधान डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर और नेहरू जी की देन है और इंडिया गठबंधन की सरकार संविधान का पालन करते हुए जनता के हित में और उनके उत्थान के लिए काम करती रहेगी। खड़गे ने तीखे स्वरों में bjp पर निशाना साधते हुए आगे कहा कि अगर कोई भी संविधान के साथ खिलवाड़ करेगा तो वो लोग चुप नहीं बैठेंगे, वो जनता के साथ मिलकर संविधान को बचाएंगे।
खड़गे ने लगाए मोदी पर आरोप।
मल्लिकार्जुन खड़गे ने आगे कहा कि ये आपकी ही मदद है जिससे narendramodi को बहुमत नहीं मिला और संविधान संशोधन का काम रुक गया। खड़गे ने मोदी पर झूठ बोलने का भी आरोप लगाया। खड़गे अपने भाषण में आगे बोलते हैं कि मोदी ने 2 करोड़ नौकरियां देने का वादा किया था, काला धन वापस लाने और किसानों की आमदनी को दुगने करने का भी वादा किया था, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ क्योंकि वो झूठों के सरदार हैं।
Congress अध्यक्ष ने सभा को संबोधित करते हुए कहा कि bjp आपका जल, जंगल, जमीन छीनकर बड़े-बड़े उद्योगपतियों को दे दी जा रही है। मोदी सरकार अरबपतियों का 16 लाख करोड़ रुपया माफ कर चुकी है, लेकिन गरीबों का एक भी रुपया माफ नहीं किया। वहीं Congress सरकार ने किसानों का बहत्तर हजार करोड़ रुपया माफ किया था। गरीब लहरों पर पहरे बिठाए जाते हैं, समंदर की तलाशी कोई नहीं लेता। यही काम आज मोदी सरकार कर रही है। केंद्र सरकार की तलाशी कोई नहीं लेता, दूसरों के यहाँ ईडी सीबीआई की रेड पड़ती रहती है। narendramodi सबको डरा रहे हैं, लेकिन हम डरने वालों में से नहीं हैं। चाहे कुछ भी हो जाए, हम देश के आदिवासियों, दलितों, पिछड़ों के अधिकारों की रक्षा करते रहेंगे।
सभा को संबोधित करते हुए मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा कि pmmodi वोट लेने के लिए अपने आप को बार-बार ओबीसी बताते हैं, पर ये कभी नहीं बताते कि वो जातिगत जनगणना से पिछड़ों की आर्थिक और सामाजिक हालत देश से क्यों छुपाए रखना चाहते हैं। मुझे आश्चर्य होता है क्योंकि जब मंडल आयोग की सिफारिशें लागू हुई तो उसके विरोध में bjp के लोगों ने यात्रा निकाली थी। राहुल गांधी ने हाल ही में धनबाद में कहा कि देश में करीब 50% ओबीसी, 15% दलित, 8% आदिवासी वर्ग के लोग हैं। इन वर्गों की बेहतर भागीदारी का सबसे बड़ा तरीका जातिगत जनगणना है। उन्होंने आगे कहा कि मोदी सरकार ओबीसी, दलित और आदिवासी विरोधी सरकार है। ये इसी बात से पता चलता है कि झारखंड की गठबंधन सरकार ने ओबीसी आरक्षण को 14% से बढ़ाकर 27% करने का विधानसभा में प्रस्ताव पारित करने भेजा। मोदी ने ये प्रस्ताव गवर्नर से रुकवा दिया। अब इनका दोहरा चरित्र देश देख रहा है कि अपने घोषणा पत्र में ये ओबीसी आरक्षण बढ़ाने की बात कर रहे हैं। क्या इनकी बात पर आप लोग भरोसा कर पाएंगे? मल्लिकार्जुन खड़गे ने जमकर narendramodi की आलोचना की, लेकिन jdu ने भी खड़गे को उनकी इस हरकत का मुंहतोड़ जवाब दे दिया है।
jdu का फूटा गुस्सा, खरगे की लगी क्लास।
pmmodi पर Congress अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे के बयान पर सियासत अब और तेज हो गई है। इस पर NDA के नेता ने मंगलवार यानी 13 नवंबर को कड़ी प्रतिक्रिया दी है। jdu के प्रवक्ता RajivRanhan ने कहा कि अगर Congress को अपने इतिहास की कोई परवाह नहीं है तभी वो इस तरह के बयान दे सकती है। Congress की पिछली केंद्र सरकार निर्वाचन राज्य सरकारों को गिराने के बार-बार प्रयास अपने आप में कीर्तिमान है। एक पार्टी जिसने लगातार छोटी पार्टियों को तोड़ा है और राज्यों में चुनी हुई सरकारों को गिराती रही है, उसे इस तरह की टिप्पणी करने का कोई नैतिक अधिकार नहीं है।
इसी के साथ इस मामले पर प्रतिक्रिया देते हुए डिप्टी सीएम विजय कुमार सिन्हा ने भी कहा कि हम Congress की स्थिति को समझ सकते हैं। वे परिवारवाद की भ्रष्ट मानसिकता से पीड़ित हैं। वे युवराज की हर बात मानते हैं, उनके इशारों पर उठते बैठते हैं, इसीलिए वो चाहते हैं कि सभी उनके जैसे हो जाएं। उन्होंने आगे कहा कि
bjp लोकतंत्र का सम्मान करती है और संविधान में विश्वास करती है। सभी संवैधानिक संस्थाओं के साथ काम करती है। संवैधानिक पद पर बैठे व्यक्ति पर ऐसी टिप्पणी करना उनके लिए गलत है, उन्हें माफी मांगनी चाहिए।
इससे पहले भी खड़गे ने pmmodi को लेकर विवादित बयान दिया था। सात नवंबर को महाविकास अघाड़ी ने महाराष्ट्र के बीकेसी मैदान में साझा रैली को संबोधित किया था। इस दौरान भी मल्लिकार्जुन खड़गे ने pmmodi पर खूब निशाना साधा था। उन्होंने pmmodi की तुलना तैमूर लंग से कर डाली। खड़गे ने कहा कि चार सौ पार का नारा देने वाली मोदी की सरकार jdu और टीडीपी की बैसाखियों पर टिकी हुई है। इतना ही नहीं, खड़गे ने मोदी को झूठों का सरदार भी कह डाला। साथ ही मोदी सरकार पर घोटालों का भी आरोप लगाया। मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा कि मोदी झूठों के सरदार हैं। मोदी साहब अपने दस साल में इतनी गारंटी दी, क्या आपने वो गारंटी निभाई? आपने पंद्रह लाख की गारंटी दी थी, ये तो झूठ हो गई। उन्होंने आगे कहा कि मोदी झूठों के सरदार हैं, जो आदमी झूठ कहता है वो लोगों के हित में नहीं होता है। उन्होंने आगे कहा कि अडानी अंबानी को उन्होंने गारंटी दी है जो फट टूट कर महायुति में जा रहे हैं। इनका मुंबई वालों की भलाई का इरादा नहीं है, तो सिर्फ पैसा कमाने के लिए हर चीज तैयार रखते हैं।
Mallikarjun Kharge ने कहा कि हमको गाली देने से जनता का पेट नहीं भरता है। narendramodi सिर्फ बातें करना जानते हैं, काम करना नहीं जानते। bjp सब कुछ बेच रही है। अडानी के पोर्ट से नशीली चीजें बरामद हो रही हैं। हम इसे रोकना चाहिए, नहीं तो जैसे पंजाब हरियाणा में हो रहा है वो यहाँ भी हो सकता है। चोरों को सपोर्ट करने वाले मोदी शाह को सबक सिखाना है। चोरों को भगाओ और चार्जशीट दायर करके उनको जेल में डालो। bjp सरकार हर चीज को बेच डाल रही है। कारखाने, पब्लिक सेक्टर, एयरपोर्ट बेचे जा रहे हैं। मल्लिकार्जुन खड़गे ने इस दौरान pmmodi की तुलना तैमूर लंग से भी कर डाली। इस पर भाजपा नेता किरण रिजिजू का भी बयान सामने आया है। उन्होंने कहा कि विदेशियों में narendramodi की इज्जत देखते ही बनती है। कल डोनाल्ड ट्रंप ने pmmodi को फोन किया। प्रधानमंत्री के बारे में ऐसे शब्दों का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए।
narendramodi को झूठा हत्यारा चाय वाला, इन सभी शब्दों के साथ Congress ने बार-बार तराजू में तोला है।
लेकिन अब समझने वाली बात यह है कि क्या आलोचना करने से वोट बैंक बढ़ता है? अगर हाँ, तो सभी पार्टियों को एक दूसरे की पार्टी की आलोचना करना शुरू कर देना चाहिए। Congress का ये दाव उन पर ही भारी पड़ जाएगा, ये शायद उन लोगों ने भी नहीं सोचा होगा। लेकिन चुनाव को जीतने के लिए जनता के लिए काम करने की आवश्यकता होती है, ना कि सियासी दलों की आलोचना करने की। बिहार में साल 2025 में विधानसभा चुनाव होना है, जिसमें अभी समय है, लेकिन सभी इस महायुद्ध के लिए अपनी अपनी पार्टियों को तैयार करने में जुट गए हैं। लेकिन Congress की अगर यही स्ट्रैटेजी बिहार चुनाव 2025 में भी रही तो उसका सुपड़ा साफ होना तो तय है। फिलहाल आज की स्पेशल स्टोरी को यही विराम देते हैं, लेकिन बिहार से जुड़ी तमाम राजनीतिक खबरों को जानने के लिए आप देखते रहिए Capital TV Bihar. नमस्कार।